नमस्ते, आज हम आपको चावल से पापड़ बनाना बताएंगे। ये मैंने बहुत आसान तरीके से बनाया है। होली का त्यौहार आ रहा है, आप उसमें chawal ke papad बनाएं और ये बिना धूप दिखाए ही आप इसको बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, एकदम कुरकुरा, जिसके दांत भी ना रहे वो भी ये पापड़ खा सकता है। इसके लिए मैंने रात भर का चावल भिगो के रखा है। इस तरह से देखिए मैंने इसका पानी निकाल दिया है। ये रात को मैंने भिगो के रखा था, सारा पानी निकाल दिया है। अब इसको हम मिक्सर में पीसेंगे। सारे चावल को हम मिक्सर में डाल देंगे। इस तरह से मैंने मिक्सर में डाल दिया है। और इसमें हम थोड़ा सा पहले पानी डाल के इसको हम बारीक पीसेंगे। आप थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, मेरे से पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया था। और इसको इस तरह से बारीक पीस लेना है। थोड़ा सा इससे गाढ़ा पेस्ट रहना चाहिए, इतना भी हो ही जाएगा, इतने में मैंने बनाया था। इसलिए इसमें अब हम डालेंगे, इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा हल्का ही डालें क्योंकि सूखने के बाद पापड़ में नमक तेज़ पता चलता है। और ये है अजवाइन, अजवाइन भी डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, इसको भी आप डालेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा ये पापड़। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो नमक है, अजवाइन, मिर्च एक साथ मिक्स हो जाए। इसे हम ऐसे कलछू की सहायता से इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाला नमक एक साथ मिल जाए। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। इसे मैंने मिक्स कर दिया है। अब मैंने एक बड़े भगोने में आप या कटोरे में जैसे पानी रखें, गर्म होने के लिए मैंने पानी रख दिया गैस पे। नीचे पानी है कटोरे में, फिर उसके ऊपर से मैंने एक जाली रख दी है। मेरा पानी गर्म हो रहा है। ये देखिए, ये है डिब्बे का ढक्कन है। ढक्कन से हम आज पापड़ बनाना बताएंगे। इसमें हम तेल या रिफाइन या घी आप कुछ भी लगा सकते हैं। हमने इसमें रिफाइन लगाया है। तीनों ढक्कन में मैंने रिफाइन को लगा के रख दिया है। अब इसी में जो चावल का जो मैंने लिक्विड बनाया है उसको हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे और अच्छे से फैला देंगे। इससे आप पतला ही इस तरह से डाल देना है। और उसे देखिए तीनों ढक्कन में मैंने अच्छे से थोड़ा-थोड़ा करके डाल दिया है। अब इस पे जाली में, जाली पे भाप है, नीचे पानी है, इस जाली के ऊपर हम रख देंगे और ये अच्छे से बस मात्र एक मिनट के अंदर, एक मिनट से ही कम में ही ये पक जाता है। और ये देखिए ये मेरा हो गया है। बहुत ही जल्दी होता है, झटपट। आप इस तरह से देखिए ये भाप से पक गया है।
अब इसे हम, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन गर्म होगा तो इसीलिए हम सरसी की सहायता से इसको हम निकाल देंगे। एक एक करके मैंने इसको सारा निकाल दिया। आप प्लास्टिक में बनाएँगे तो बहुत ही अच्छे से बन जाता है। इस तरह स्टील की कटोरी भी रख सकते हैं आप। और ये देखिए थोड़ा ठंडा हो गया है। उसके बाद देखिए चाकू चारों तरफ़ से घुमा के ये बहुत आसानी से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है, बिल्कुल भी ना टूटता है। देखिए कितने आसानी से निकल गया है। इस तरह से मैंने सारे पापड़ को निकाल देना है और हम एक प्लेट में रख देंगे। आप इसको रात को बनाइए, सुबह तक ये पंखे में भी सूख जाता है। इस तरह देखिए सारा बना लिया। आप चौकोर कटोरी रखेंगे तो आपका चौकोर पापड़ होगा, छोटे डिब्बे में रखेंगे ढक्कन में तो छोटा पापड़ होगा। आप जिस तरह भी आकार देना चाहती हो हो जाएगा। इस तरह से हम और दूसरी बार देखिए मैंने स्टील के बर्तन में भी रख दिया है, उसमें भी आप बना सकती हैं। देखिए बहुत आसानी से निकल जा रहा है, इसलिए मैंने आपको दोबारा दिखाया है। मात्र आधा मिनट के अंदर ये भाप में अच्छे से पक जाता है। इसको आप रा, रात को बनाइए और पंखे के नीचे भी ये सूख जाता है। ये बहुत अच्छे से आसानी से निकल जा रहा है। चावल को पीस लीजिए और इस तरह से बना लीजिए। ये मेरा दूसरा तीसरा हो गया है। इस तरह से ढक देना है और इस तरह से देखिए ये पापड़ सारे रेडी हो गए हैं। इसको हम इसी तरह पंखे में सुखा सकते हैं और धूप में, मैंने इसको धूप में डाल दिया है, ये सूख जाएगा। प्लेट में ही करके रख सुखा सकते हैं या कपड़े पे बिछा के भी सुखाते हैं। ये देखिए ये एक दिन में ही सूख जाता है, बहुत ही जल्दी सूख गया है। अब इसको हम पापड़ को तलेंगे और देखिए कितना अच्छा ये पापड़ तैयार होता है। छोटा सा पापड़ रहता है, बड़ा हो जाता है फूल के। इस तरह से हम एक एक करके पापड़ को तल देंगे और बड़ा क्रिस्पी होता है, जिसके दांत भी ना हो वो चाय में डाल के खाएगा, बहुत सॉफ्ट होता है, एकदम मुंह में गल जाता है। अब हम दूसरा पापड़ देखें तलेंगे। तो छोटा सा मैंने डाला था उसका एकदम डबल पापड़ हो गया है। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ये देखिए मेरा पापड़ तैयार हो गया है और एकदम क्रिस्पी है। इसमें आवाज़ भी देखिए कितनी अच्छी से आ गई। हमारे।